Popular culture को डिस्क्राइब करने के लिए सबसे पहले मेरा सवाल ये होगा कि Popular Culture क्या होता है। अक्सर आपने पॉप साइकोलॉजी, पॉप म्यूज़िक का लफ्ज़ सुना होगा, वो जो कि लोगों में पसंद किया जाता है। कोई और अगर हमारे कल्चर को देखता है तो उसको सबसे पहले वही नज़र आता है। अगर कोई पूछे कि जी पाकिस्तान का पॉप म्यूज़िक क्या है, पाकिस्तान का पॉपुलर फॉर्म क्या है, किसी को कवाली याद आएगी, किसी को क्लासिकल सितार याद आएगा, तो वो चीज़ें हैं जो कि बज़ाहिर नज़र आती हैं और उसको Popular Culture कहते हैं, जिसको बहुत सारे लोग जो है वो अपने साथ एसोसिएट करते हों और होता हुआ नज़र आ रहा हो। जब हम दूसरे कल्चर के लोगों को देखते हैं तो हमें क्या नज़र आता है? ये जो स्ट्रीट का सीन है, ये न्यूयॉर्क या लंदन किसी भी जगह की स्ट्रीट हो सकती है। इसमें आपको सूटेड बूटेड और वाइट रेस के लोग भी नज़र आ रहे हैं, अमेरिकन अफ्रीकन भी नज़र आएंगे, और Africa is a very big continent, so sometimes we mix up people from the various regions of Africa, South, East Africa and all, but those who live there sometimes keep their dress, but sometimes they wear the Western dress. तो इसमें आपको उनका हेड ड्रेस या कलरफुल ड्रेस भी नज़र आएगा, उनके चलने का तरीका, उन्होंने क्या कैरी किया हुआ है वगैरह। तो ये वो चीज़ है जो हमें सबसे पहले नज़र आती है, ड्रेस। फिर आवाज़ें और ज़बान, कि किसी भी पब्लिक जगह पे आप हैं तो आपको बहुत सी आवाज़ें सुनाई देंगी और उनमें बहुत सी ज़बानें मिक्स हुई भी होंगी। एक ही वक्त में लोग इंग्लिश में, चाइनीज़ में, फ्रेंच में, बंगाली में, उर्दू में, किसी और ज़बान में गुफ्तगू कर रहे होंगे। तो ये वो चीज़ें हैं जो हमें पहले दफ़ा में ही नज़र आ जाती हैं जब हम किसी कल्चर के लोगों को देखते हैं। नीचे वाली तस्वीर में आपको नज़र आएगा कि एक लड़की है, वो एक शादी अटेंड करने आई है। ये शादी जो है ये न्यूयॉर्क अपस्टेट में हो रही थी, पिछले साल गर्मियों की बात। मेज़ पे जितनी चीज़ें हैं, अगर आप मेन्यू की टेबल ही देख लें तो आपको Popular Culture के एक एस्पेक्ट का पता चलेगा। वो क्या है? फूड। जो डिशेस हैं उनको जैसे सर्व किया गया है, उसको जिस तरह से सजाया गया है और जैसे पेश किया गया है और उसमें जो इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं। अब इस शादी में न्यूयॉर्क के मेयर से लेके पॉलिटिकल मेंबर ऑफ सेनेट से लेके और बहुत से देसी कपल्स, बहुत से यहूदी फैमिलीज़, क्योंकि शादी एक यहूदी फैमिली और एक पाकिस्तानी फैमिली के लड़का और लड़की की थी आपस में।
अच्छा, अब मेज़ पे जो चीज़ें हैं वो मेन्यू बनाने वाले के लिए एक डिफ़िकल्ट चॉइस है कि उसके पास इतने कल्चर के लोग, जिसमें इंडियन फैमिली है, पाकिस्तानी फैमिली है, अमेरिकन पाकिस्तानी फैमिली है और अमेरिकन लोकल लोग हैं, क्या मेन्यू हो, क्या वो बिरयानी कबाब और टिक्का कबाब होगा, ये भी बहुत पसंद किया जाता है। लेकिन उसके साथ ही सैलड का अंदाज़, उसमें ऑलिव और चीज़ भी था, उसमें स्टर फ्राई भी थी, उसमें गोश्त भी था, लेकिन और तरीके से बना हुआ था। अब इसमें अगर अरब चॉइस का भी ध्यान रखा गया है, इसके अंदर इंडियन, पाकिस्तानी और अमेरिकन, और बल्कि वो चीज़ें जो कि जनरली लोग खाते हैं उस मुल्क में, और वो चीज़ें जो वो हमसे तवक्को रखते हैं। अगर वो पाकिस्तानी वेडिंग पे आए हैं तो मैं उनके केटरर के पास गई और मैंने कहा कि सरदार साहब आपने ये किस तरह बनाया, तो उन्होंने कहा कि मुझे यहाँ बीस साल हो गए हैं, मैं केटरिंग करता हूँ देसी शादियों पे, लेकिन बहुत से अंग्रेज़ मुझे बुलाते हैं कि हमें चिकन टिक्का या पुलाव चाहिए अपनी शादी पे, तो मैं इंडियन और पाकिस्तानी फैमिलीज़ के लिए भी करता हूँ। मैं मिर्चें मुख्तलिफ़ डालता हूँ, मेन्यू के अंदर वो सैलड्स भी रखता हूँ जो अंग्रेज़ खाएंगे, तो और मिर्चें मिर्चों का ध्यान रखता हूँ या मिसालों का। तो आप देखें कि Popular Culture में फूड नज़र आ गई, लिबास नज़र आ गया, ज़बानें नज़र आ गई। अब इस लड़की ने जो लिबास पहना है वो लिबर्टी मार्केट से ख़रीदा गया है। तो अब बहुत से लोग पाकिस्तानी या इंडियन लिबास जो है वो ऑनलाइन बेच रहे हैं, जो कि वहाँ पे रहने वाले लोग ख़रीदते हैं, जो वहाँ शादियाँ कर रहे हैं। लेकिन Popular Culture की ये चीज़ें आपको नज़र आ रही हैं। She will not wear a business suit which she may wear on a working day to her office, but she is wearing a desi dress bought from Pakistan on a wedding in New York. तो ये Popular Culture है जो कि लोगों को नज़र आएगा जब वो हमारे से उनका इनकाउंटर होगा। हम खा क्या रहे हैं, हम पहन क्या रहे हैं, हम बोल क्या रहे हैं। Popular Culture के बारे में एक जो चीज़ है वो ये कि इसमें क्या चीज़ कंटिन्यू करती है, जो पचास साल पहले था क्या आज भी वही है और क्या नया शामिल हुआ है। हमारे बच्चों ने कौन सा म्यूज़िक शुरू कर दिया है, उनकी ज़बान में क्या तब्दीली आई है, उनके लिबास में क्या तब्दीली आई है, उनके कॉलेज स्कूल बिहेवियर में क्या तब्दीली आई है। तो कुछ Popular Culture जो है वो कंटिन्यू करता है और उसमें वेरिएशंस होती हैं over time in the generations. So coming back to the definition, we will hear from an expert, Dr. Najma Najam, who uh, has run courses on popular culture in Women University, and she continues to lecture on popular culture and what is the Pakistani popular culture over history and time and generations.